प्रिये शिक्षकों, प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा में आपका स्वागत है। बच्चों में उनकी सर्वोत्तम युगिता विक्सित करने में मदद करने के लिए हम्मी, आवशक ज्यान और कौशल होने की आवशक्ता है। इसी के साथ आए पार्ठेक्रम 501 भारत में प्रारंभिक शिक्षा एक समाचिक सांस्कृतिक परिपेक्ष पर नजर डालते हैं। यह पार्ठेक्रम राष्ट्रिय एवंसार भामिक स्तरों पर प्रारंभिक शिक्षा का समगर रूप प्रस्तुत करता है। इसमें प्रारंभिक शिक्षा के एतिहासिक विकास को भी शामिल किया गया है। यह पार्थिक्रम आपको प्रारंबिक शिक्षा की प्रकृती और विकास को समझने में भी मदद करीगा। किसी भी पार्थिक्रम को पढ़ने के लिए उसके अधिगम के उद्देश्यों को जानना आवशक होता है। तो आईए इस पार्ठिक्रम के उद्देश्यों को जानते हैं। इस पाठ्थेक्रम को पढ़ने के बाद आप प्रारंबिक शिक्षा के सार भौमी करण के लिए विविद पहलों, जैसे चिला प्रात्मिक शिक्षा कारिक्रम, सर्व शिक्षा अभियान तथा शिक्षा का अधिकार अधिनियम आधि की समझ विक्सित कर पाएंगे. आप राष्ट्रिय एंवं अंतराष्ट्रिय इस तरो पर प्रारंबिक शिक्षा के समक्ष आ रहे मुद्दों और चुनोतियों पर भी अपने विचार व्यक्त कर पाएंगे. इस पाठ्थेक्रम में चार क्रेडिट हैं, जो की 120 अध्यम घंटों के समकक्ष हैं. इस पाठ्थेक्रम में तीन खंड हैं, पहला खंड है भारत में प्रारंबिक शिक्षा एक सिंगावलोकन, खंड दो है, समकालीन संदर्ब में भारत में प्रारंबिक शिक्षा पहला भाग, समकालीन संदर्ब में भारत में प्रारंबिक शिक्षा भाग दो, तीसरा खंड है आईए खंड एक के बारे में जानते हैं इस खंड में आप प्राचीन काल से सतंतता पूर्व अवधी तक की भारतिय शिक्षा प्रणाली के एतिहासिक परिप्रिक्ष के बारे में पढ़ेंगे ये खंड सतंतता पूर और सतंतता प्राप्ती की अवधी में आयोगों और समीतियों की महत्पूर्ण संस्तुतियों को प्रस्तुत करता है इस खन में आप प्रारंबिक शिक्षा के सार भौमी करण की आवेशक्ता तथा संगठनात्मक संरचना के विशय में भी पड़ेंगे इसी के अनुसार ये खन चार इकाईों में विवाजित किया गया है इकाई एक भारती शिक्षा प्रणाली पहला भाग इकाई दो भारती शिक्षा प्रणाली दूसरा भाग तथा शिक्षा एक मौलिक अधिकार इकाई तीन प्रारंबिक शिक्षा के सार भौमी करण की संगठनात्मक संरचना इस खन की चौथी इकाई है अब पाठे क्रम के दूसरे खंड के विशय में जानते हैं दूसरा खंड है समकालीन संदर्ब में भारत में प्रारंभिक शिक्षा पहला भाग पिछली एकाईयों के ही क्रम में आप इस खंड में देखेंगे कि यहां तीन एकाईया हैं अब हम आते हैं खंड तीन जिसका शीर्षक समसामाईक संदर में भारत में प्रारंबिक शिक्षा भाग दो है यह खंड आपको प्रारंबिक शिक्षक शिक्षा के मॉडलों राष्ट्री पाठ्चर्या रूप रेखा 2005 शिक्षक शिक्षा के लिए राष्ट्री पाठ्चर्या रूप रेखा 2009 तथा प्रारंबिक शिक्षा के प्रात्मिक और उच्चतर प्रात्मिक उप्चर्ण से शिक्षा मुद्दों और विश्यों का अध्यान करने में मदद करता है इसमें एक सरवाधिक महत्पून पहलू पर भी चर्चा की गई है जो है एक विचारशील कारेकरता की रूप में शिक्षक इस खंड में शिक्षकों को सशक्त करने की भी चर्चा की गई है ताकि वे उ में अंतराष्ट्री संस्थाओं की भूमिका इस खांड में 3 इकाइई 8 प्रारंभिक शिक्षा के लिए अध्यापक तार नौ सुविधा वंचित विध्यार्थियों की शिक्षा तथा इकाई दस प्रारंबिक शिक्षा में अंतराश्ट्री परिद्रश्य आईए संचिप में जानते हैं इस पाठे क्रम में तीन खंड तथा दस इकाईया हैं अधित जानकारी के लिए आप मुझे संपर्ख कर सकते हैं मेरी तरफ से आपको बहुत सारी शुपकाम धन्यवाद